जय हिंद दोस्तों, स्वागत है वापस से आप सभी का आपके अपने परिवार Aditya Ranjan sir concepts में। तो मेरे भाई यूपी कांस्टेबल में तो धुआं धुआं काट रहे होंगे आप लोग, ठीक है। एक तरफ बैक टू बैक सॉल्यूशंस हम आपको कराए जा रहे हैं और दूसरी तरफ क्वेश्चन वही के वही आए जा रहे हैं, ठीक है। तो जो मजा आ रहा है मेरे भाई इस पेपर का एनालिसिस करवाने में और जो मजा हम सोच रहे होंगे आप लोगों को पेपर देने में आ रहा होगा वो नेक्स्ट लेवल का होगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि माता रानी के आशीर्वाद से सभी बच्चों का हमारा पेपर अच्छा जा रहा होगा, ठीक है। तो अभी हम हाजिर है आप लोगों के साथ में 24 अगस्त के शिफ्ट 2 के पेपर के एनालिसिस के साथ में कि क्या पेपर का पैटर्न था, कैसा सवाल पूछा गया था और मैथ्स के सवालों को कैसे आप उड़ा सकते थे। तो पेपर देखिए बहुत ज्यादा आपका <clears throat> लो भी नहीं था, बहुत ज्यादा टफ भी नहीं था, नॉर्मल पेपर आपका पूछा गया था, एक एवरेज आपका क्वेश्चन था, ठीक है। सबसे बड़ी बात पता है क्या होता है, पेपर को टफ भी क्या बनाता है तो आपका अप्रोच, और पेपर को आसान भी बनाता है तो आपका अप्रोच। उसी पेपर में क्यों किसी के 10 सवाल सही होते हैं और क्यों किसी के पूरे के पूरे सही होते हैं, वो डिपेंड करता है आपके मेथड के ऊपर में। और डेली के एनालिसिस के माध्यम से हम आपको यही सिखा रहे हैं कि आप अपने मेथड्स को बदलिए, तरीकों को बदलिए। आप में से 90% बच्चों का जो तरीका है वो ये है, क्वेश्चन देखा नहीं बनाना शुरू, अरे ऑप्शन भी तो देख लो क्या दिया गया है। अब आज के पेपर में ऐसे ही कुछ जलवे बिखेर सकते थे आप, अगर आपको पता होता तो, और 5 मिनट पहले आपका पेपर खत्म हो जाता मैथ्स का ही, छोटी छोटी चीजें अगर आपको पता होती तो। अभी हम जब क्वेश्चन सॉल्यूशन करवाएंगे ना तो आप देखिएगा। तो चलिए आइए मेरे भाई शुभारंभ करते हैं। और जिन्होंने वीडियो को भी लाइक नहीं किया वो लाइक कर दे, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने क्या है देखिए, अरुण ने एक साइकिल को खरीदा और कितने में खरीदा, 800 में, और बेचा है 920 में, तो प्रॉफिट का परसेंट कितना होगा, ठीक है। सिंपल सी बात है मेरे भाई, यहाँ पर प्रॉफिट आपको दिख रहा है कितना, तो 120। प्रॉफिट कितना दिख रहा है तो 120, और 120 इसका कितना परसेंट होता है, 15%। तो बस बात खत्म मेरे भाई, इतना ही आंसर आपको देना था। 15 अट्ठे 120 होता है, खेल खत्म भाई, ठीक है। <clears throat> आ जाओ ये वाला क्वेश्चन देखो। अब इस क्वेश्चन में बच्चों ने पता नहीं इतना टाइम क्यों लिया। एक ट्रेन यहां पर कहा गया है कि एक खंबे को 15 सेकंड में पार करती है, इसका मतलब अपने आप को 15 सेकंड में पार करती है। तो 90 किलोमीटर प्रति घंटा से यात्रा कर रहे इस ट्रेन को 600 मीटर लंबे पुल को पार करने में कितना समय लगेगा। जब भी कोई ट्रेन किसी पुल को पार करती है, इसका मतलब अपने आप को भी पार करती है और पुल को भी पार करती है। अपने आप को पार करने में उसे 15 सेकंड लग रहे हैं, तो पुल को पार करने में कितना लगेगा। तो टाइम बराबर क्या होता है, तो टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन में स्पीड होता है। पुल की जो डिस्टेंस है वो कितनी है, तो 600 है, और स्पीड हमारी कितनी है, तो 90 है। बट ये किलोमीटर पर आवर में है, तो पाँच बटे अठारह से गुना करके इसको हम मीटर पर सेकंड में बदल देंगे। 18 से काटो 5 बार में 5, और 25 से अगर हम काटते हैं तो यहाँ पर 2 बार में 50 हो गया और 4 बार में इतना हो गया। तो यहाँ पर अपने आप को पार कर रही है 15 में और प्लेटफॉर्म को कर रही है 24 में। तो जब वो प्लेटफॉर्म को पार करेगी मतलब अपने आप प्लस प्लेटफॉर्म यानी 24 और 15 कितना हो जाएगा, 39। तो करेक्ट आंसर हमारा कितना होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। बस बात खत्म। क्यों इतना लंबा और लेंदी सॉल्यूशन हमें लेके जाना था, बस छोटी छोटी बातें समझते हमारा काम हो जाता है।
इस क्वेश्चन में देखिए क्या कहा गया, cost price of 27 article is same as selling price of X article. ठीक है, यानी हम अगर बात करते हैं तो 27 वस्तुओं का क्रय मूल्य मेरे भाई एक्स वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। तो यहां से अगर आप क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का जब आप अनुपात लेंगे तो आप बोलेंगे सर ये एक्स अपॉन में कितना है, तो 27 है। समझ रहे हैं बात को लेकर के। साथ में लाभ आपको कितना मिला है, तो 35% का आपको लाभ मिला है। 35% का लाभ का मतलब क्या होता है कि अगर 100 रुपए की वस्तु है तो वो कितने में बिकेगी, तो 135 में बिकेगी। ठीक है, अगर आप देखोगे तो इसको 5 से डिवाइड करने पर यह आया है, तो इसको भी 5 से डिवाइड करने पर कितना आएगा, 20 आएगा। तो x का मान कितना होगा, तो 20 होगा, बस बात खत्म। या तो ऐसा बोल देते 27 का 5 गुना 35 है तो 20 का 5 गुना कितना होगा, 100 होगा। या इसका रेशियो अगर निकालेंगे तो 20 अपॉन सत्ताईस आएगा, 27 के जगह पे 27 दिया तो 20 के जगह पर 20 होगा, आप ऐसे भी कह सकते हैं। ठीक है, आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्या कहा गया, सभी संख्याओं में से यानी इन दो संख्याओं में से हम कितना घटा दें यहां पर कि बाद में इनका अनुपात इतना हो जाए। ठीक है, अब यहां पर बाई ऑप्शन आप जा सकते हैं। अगर आप ऑप्शन जाएंगे तो आप बोलेंगे सर 15 में से 2 घटा दो तो 13 हो जाएगा, और यहां पर 19 में से 2 घटा दो 17 हो जाएगा। 13 17 का अनुपात बनेगा, लेकिन यहां तो 3 4 दिया गया तो मतलब ये नहीं ले सकते। 15 में से 3 घटाओ तो तुम्हारा 12 आएगा, 19 में से 3 घटाओ 16 आएगा, 4 से काटो तो 3 और 4 का अनुपात बन रहा है, और कहा भी गया कि इस अनुपात में आएगा, मतलब कौन सा ऑप्शन सही है, सी सही है। क्यों मेथड लगाना है यार, हम पेपर देने जा रहे हैं, वहां पर हमारे पास ऑप्शन भी तो है, और ऑप्शन है तो हम उसका सहारा लेंगे। ठीक है, <clears throat> आइए, मीता की इनकम 100, देखो मीता की जो आय है वो 125% ज्यादा है, तो यहां पर सीता की आय मीता की आय से कितना परसेंट कम है, हजार बार प्रतिशत में पढ़ाया, फॉर्मूला बुक में लिख लिख कर बताया है हमने आपको कि यहां पर यहां ए बी रूल लगता है। अगर ए बी से इतना परसेंट ज्यादा है तो बी ए से कितना कम होगा। तो ये जो 125% है जब आप इसे तोड़ते हो तो 125 बटे में 100 यानी 5 बटे में 4 हो जाता है आपका। ठीक है, ये मेरे भाई ज्यादा है, तो अगर एक ज्यादा होता है तो दूसरा क्या होता है, कम होता है। ऊपर में जितना दिया गया ये ऊपर में उतना ही रखते हैं। 4 प्लस 5 हमारा कितना हो जाता है 9, और पांच बटे नौ कितना होता है तो पचपन पॉइंट पांच पांच परसेंट। एक लाइन में खेल खत्म। बाकी अगर आप दूसरे तरीके से समझना चाहते हो तो आप ये भी कह सकते हो कि मीता जो है यहाँ पर और ये सीता है, अगर इनकी इनकम 100 रुपया है तो इनसे 125 ये ज्यादा है तो मतलब ये कितनी है, तो 225 है यहाँ पे। अगर आप यहाँ रेशियो देखोगे तो बोलोगे ये 4 है तो ये हमारा कितना है, तो ये 9 हो गया हमारा। ठीक है, तो यहां पर ये 4 है तो ये कितना है, 9 है। अब क्वेश्चन में कहा गया ये कितना कम है और ये कितना कम है और किससे, मीता से, तो कमी कितने की है, 5 की, और कितने पे, 9 पे। पांच बटे नौ इंटू सौ यहां पर करोगे तो कितना आएगा, एक बटे नौ का मान इलेवन पॉइंट वन वन होता है, तो पांच बटे नौ का मान पचपन पॉइंट पांच पांच होगा। बस बात खत्म। तो ए बी रूल भी लगा सकते थे या नॉर्मल तरीके से भी जा सकते थे, कोई दिक्कत नहीं था। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब ये सवाल, इस क्वेश्चन को हालांकि मैंने बहुत अच्छे तरीके से अपने शॉर्ट में आ, सीट में जो है वो कवर किया है। क्या होता है कि <clears throat> जब आप एलसीएम एचसीएफ पढ़ते हो उसमें एक बहुत ही प्यारा क्वेश्चन आ जाता है, लॉन्ग डिवीजन मेथड। ये क्वेश्चन उसके ऊपर में आप पढ़िए यहाँ पे कि जब हम लंबी विभाजन विधि से दो संख्याओं का महत्तम समावर्तक की गणना करते हैं तो अंतिम विभाजक दो होता है।
और क्रमिक भागफल पहले के अंतिम तक यहाँ पर ये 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 होते हैं, तो उन दो संख्याओं को ज्ञात करिए। अब यहाँ पर लोग क्या करने लगे होंगे, बढ़िया तरीके से लॉन्ग डिवीजन मेथड कि sir when we calculate HCF of two number तो ये हमारा लास्ट डिवाइजर दो होता है और ये हमारे सारे रिमाइंडर होते हैं, यहां से लेकर के यहां तक पूरा किए जा रहे हैं किए जा रहे हैं। हे प्रभु, हे मालिक, एक बात बता रहे हैं, जो लास्ट डिवाइजर होता है ना, अंतिम जो भाजक होता है ना, अंतिम भाजक ही उन दो संख्याओं का एचसीएफ कहलाता है। जब भी आप लॉन्ग डिवीजन मेथड से निकालते हो तो जो लास्ट डिवाइजर होता है वो दो संख्याओं का एचसीएफ होता है। तो लास्ट डिवाइजर कितना, अंतिम भाजक कितना है, दो है, तो उनका एचसीएफ कितना होगा, दो होगा। इन दोनों का एचसीएफ देखो चार आ रहा है, मतलब चार है जो काटेगा। इन दोनों का एचसीएफ कितना है, दो है, तो यही आंसर है। क्यों यहां पर जाकर के लॉन्ग डिवीजन का मेरे भाई प्रयोग करना है यहां पर कि काट रहे हैं। इन दोनों का एचसीएफ चार है, इन दोनों का एचसीएफ का चार है, सिर्फ एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसका एचसीएफ दो है, बस बात खत्म। ठीक है ना, यहां पर उतना जाकर के तमाशा करेंगे, यहां पर आके टाइम वेस्ट करेंगे, क्यों करें भाई। पेपर मैंने इसीलिए कहा ना, पेपर टफ होता नहीं है, वो आपके अप्रोच उसको टफ बना सकते हैं, आसान बना सकते हैं। आपने किस लेवल की तैयारी की है, कहां से की है, कैसे आपने पढ़ा है, वो बहुत मायने रखता है। जैसी तैयारी होती है इंसान रेस में भी वैसा परफॉर्म करता है और मेडल भी उसको वैसा ही मिलता है। बस ये मान करके चलो, अपनी तैयारी शुरू से बेहतर किया करो। ठीक है, पढ़ो यहां पर, दो रेलगाड़ियां विपरीत दिशा में उनतीस किलोमीटर प्रति घंटा और 25 की गति से चल रही हैं। तेज गति वाली रेलगाड़ी धीमी गति वाली रेलगाड़ी में सवार एक व्यक्ति को 6 सेकंड में पार करता है, तो तेज की यहां पर लंबाई क्या होगी। तेज वाले ने धीमे वाले को पार नहीं किया, धीमे वाले के अंदर में एक बैठे व्यक्ति को पार किया है। तो जब भी कोई ट्रेन किसी व्यक्ति को पार करता है, मतलब ये अपने आप को पार करेगा, तो ये अपने आप को पार करेगा तो डिस्टेंस बराबर क्या हो जाएगा बताओ यहाँ पर, तो डिस्टेंस बराबर हो जाएगा स्पीड इंटू टाइम। अब अगर हम बात करते हैं तो ये दोनों रेलगाड़ियां क्या है, तो विपरीत डायरेक्शन में जा रही हैं एक दूसरे के, और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये क्वेश्चन में कहा गया है कि दो रेलगाड़ियां विपरीत दिशा में जा रही हैं, तो स्पीड क्या करते हैं, तो विपरीत में जोड़ते हैं। उनतीस और पच्चीस हमारा कितना होता है जल्दी से बताइए, तो बोलेंगे सर उनतीस पच्चीस हमारा चौवन होता है। चूंकि किलोमीटर पर आवर में है तो मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए पांच बटे अठारह से हम लोग गुना करेंगे, और टाइम हमारे पास में कितना है तो छह सेकंड है, तो यहाँ छह ले लो। अठारह से काटोगे कितनी बार में, तीन बार में, छह पच्चीस तीस तीन के कितना हो जाएगा, नब्बे हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर क्या आएगा, ये आएगा। बस बात खत्म यहाँ पे, समझ गए। शुरू से जब मैं बच्चों को पढ़ाता था, चाहे आप लोगों को ही इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन में या प्रैक्टिस सेट में, मैंने हमेशा कहा था कि देखिए आपका जो अप्रोच होगा वो आपका टाइम बचाएगा और वही टाइम आप रीजनिंग में और बाकी सब्जेक्ट में दे पाएंगे। तो अपने अप्रोच को शुरू से बेहतर रखा करिए। इस चैनल पर मैंने हर एक बात ऐसे ही समझा रखा है, ठीक है, हर एक शुरू से जब मैंने प्रैक्टिस सेट भी आप लोगों को कराया ऐसे ही मैंने पढ़ने को बताया है, ठीक है। तो जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वो सब्सक्राइब करके पहले से रख लीजिए, ताकि एक अच्छे कंटेंट के संगत में रहें आप और वो आपके ऊपर में एक अच्छा प्रभाव डाले, ठीक है। तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपकी काफी कंटेंट आपके अलग अलग परीक्षाओं को लेकर के आएगा और मैं नहीं चाहूंगा कि कोई बच्चा इससे वंचित हो जाए, कोई किसी का नुकसान हो भाई, ठीक है। आइए चलिए पढ़ते हैं आगे सवाल को, देखते हैं क्या कहा गया है। तिरपन हजार दो सौ चालीस की राशि तीन वर्षों में इतने की ब्याज दर पर जमा की जाती है, तो मूल राशि हमारा क्या है।
मतलब अ सम ऑफ इतना इज एक्यूमुलेटेड, मतलब मैं कोई पैसा किसी को दे रहा हूं और वो पैसा मैंने दस परसेंट के हिसाब से दिया है और तीन सालों के लिए दिया है, तो वो जाकर के इतने का अमाउंट बन गया, ये मिश्रधन है हमारा। तो पूछा गया तुम्हारा मूलधन कितना था। दस परसेंट का दो साल इक्कीस परसेंट का ब्याज बनाता है, दस परसेंट का तीन साल तैंतीस पॉइंट एक बनाता है, दस परसेंट का चार साल फोर्टी सिक्स पॉइंट फोर वन बनाता है। तो अगर हम बात करें तो दस परसेंट का तीन साल तैंतीस पॉइंट एक का ब्याज बनाएगा, ठीक है। ये जो मेरे भाई ये ब्याज नहीं है, ये मूलधन नहीं है, ये मिश्रधन है हमारा। तो मिश्रधन का मतलब क्या होता है, सौ परसेंट का मेरा भाई मूलधन और तैंतीस पॉइंट एक का ब्याज, यानी एक सौ तैंतीस पॉइंट एक का क्या हो जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगा। तो ये जो वैल्यू है ये कितने की है, एक सौ तैंतीस पॉइंट एक की है। मुझे मूलधन निकालना है तो मैं किससे गुना करूंगा, सौ से। यहां से हटा दो इतनी बार में, ये काटेगा चार बार में, और चार के पीछे कितना जीरो, चार जीरो, कौन सा ऑप्शन है, तो सी जो है कहो ना प्यार है, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो इस भाई ने यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए टिक रखा है गलत कर रखा है, आप इसके टिक पे मत जाना, जो मैं बताऊंगा वो सही उत्तर है। आ जाओ क्वेश्चन देखो, कुछ ऋषि <clears throat> कुछ कृषि श्रमिकों की औसत मासिक आय एस है और अन्य श्रमिकों की यहां पर टी है। तो अगर हम बात करें तो कृषि वालों का कितना है, एस है, और अन्य श्रमिक का कितना है तो टी है। यदि कृषि श्रमिकों की संख्या अन्य श्रमिकों की तुलना में ग्यारह गुना है, मतलब अगर यहां पर ये एक लोग हैं तो यहां पर ये कितने लोग हैं, तो ग्यारह लोग हैं यहाँ पे, ठीक है। तो सभी श्रमिकों का औसत हमारा कितना होगा, याद रखिए औसत को निकालने के लिए हमेशा क्या करना होता है, सम निकाल करके यहाँ पर नंबर से भाग करना होता है। तो पहली बात सम कैसे निकालेंगे, एक श्रमिक का यहाँ पर आय एस है तो ग्यारह का कितना होगा, तो बोलोगे सर ग्यारह एस हो जाएगा। उसी तरीके से एक का मान टी है तो टी इंटू वन कितना हो जाएगा, टी हो जाएगा। और यहाँ पर नंबर कितने कितने श्रमिक है, तो ग्यारह और एक मेरे भाई बारह, तो eleven S plus T by twelve, eleven S plus T by twelve, option number D for Devsena होगा। जरा आप यहां पर यह चीज छोटी सी देखिए कि एक यहां पर है ना पेपर, मतलब देखो जो प्रेशर होता है टाइमर का, इस बच्चे ने कैसे गलती कर दिया, इसने ऑप्शन नंबर बी को टिक कर रखा है। देखो अगर मैं हटाऊंगा तो यहां पर पता चलेगा ये ऑप्शन नंबर बी है, इसने ऐसे टिक कर रखा है बेचारे ने। तो ये कई बार होता है, तो टिक करते वक्त में भी छोटी छोटी कमियों को देखा करो, असल आंसर में है क्या और तुम टिक करके क्या पर आ रहे हो। ये है ना सिली मिस्टेक्स बहुत ज्यादा पेपर में होते हैं, ऐसे मत किया करो भाई, ध्यान रखो इस बात का। अगला सवाल पढ़ो क्या कहा गया, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, पचहत्तर परसेंट ने अपना मत नहीं डाला, पचहत्तर परसेंट ने अपने मत डाले, जिनमें से दो परसेंट अवैध पाए गए। एक उम्मीदवार को बानवे सौ इकसठ वोट मिलते हैं, जो कुल वैध मतों का इतना है। मैंने हमेशा परसेंटेज पढ़ाते वक्त, इलेक्शन पढ़ाते वक्त ये बात कहा है कि इलेक्शन में दो तरह के कंसेप्ट होते हैं, एक कंसेप्ट ऑफ टोटल वोट और एक कंसेप्ट ऑफ वैलिड वोट। ये किसका कंसेप्ट है, तो बोला गया इतना विच और इतना percent of total valid vote, और जब वैलिड वोट आता है तो तुरंत हम वहां पर क्या लगाते हैं, सीरीज लगाते हैं, ठीक है। तो हम यहां पर क्या कहेंगे, मान लेते हैं कि उस चुनाव में कितने वोट थे, एक्स वोट थे, ठीक है। उसमें से कितने लोग वोट देने गए, तो पचहत्तर परसेंट अपने मत डाले, यानी सौ लोगों में से मात्र पचहत्तर लोग वोट देने गए थे। अब जो लोग वोट देने गए थे उसमें से कितना परसेंट बेकार हो गया, तो दो परसेंट बेकार हो गया। तो ऐसे मान के चलो सौ में से यहां पर दो बेकार हो गया तो अंठानवे वोट तुम्हारे बन गए।
ठीक है। अब जो उम्मीदवार है उसको यहां पर कितना कुल वैध मतों का पचहत्तर मिलता है। ये जो भी वैलिड वोट आ रहा है इस वैलिड वोट का कितना परसेंट मिल रहा है, पचहत्तर परसेंट, यानी अगर ये सौ है तो इसका पचहत्तर परसेंट उसे मिल रहा है। और ये बराबर है हमारे किसके, तो बराबर है नौ हजार दो सौ इकसठ के, बराबर है हमारे कितने, नौ हजार दो सौ इकसठ के। तो टोटल वोट मांगना है यानी एक्स की वैल्यू निकालनी है। धरती का सबसे आसान सवाल है, आप पिछहत्तर से काटो, देखो पच्चीस से काटो तीन बार में, चार बार में, पच्चीस से काटो तीन बार में, चार बार में, समझ गए बात को लेकर के। तीन और आपका तीन जो है नौ, इसको काट जाएगा, खत्म करेगा। नौ एकम नौ, नौ का यहाँ पर दो गुना जो है वो अठारह हो गया और नौ का नौ गुना मेरे भाई इक्यासी हो गया। क्या नाइन्टी एट इसको काट पाएगा आप ये बताइए? तो बोलेंगे हाँ जी सर नाइन्टी एट से हम इसको काट के देखते हैं, नाइन्टी एट से एक हो गया आपका, ठीक है। दो से काटो दो बार में और दो से काटोगे तो आप यहाँ फोर्टी नाइन बार में काट पाओगे भाई। अब फोर्टी नाइन से अगर हम काटते हैं तो फोर्टी नाइन का दो गुना नाइन्टी एट हो चुका है, ठीक है, और फिर फोर्टी नाइन हमारा एक बार में चला जाएगा। चार इंटू दो आठ, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह हो गया और यहाँ के मुफ्त जीरो उसको मिल गए हैं तो सोलह हजार आठ सौ, ये हमारा एक्स का मान आ गया। ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है। तो इलेक्शन में जब भी वैलिड वोट वाला सवाल आता है सीरीज मेथड लगाओ और अपने आंसर को जल्दी पाओ। और इसी तरीके से मैं शुरू से आप लोगों को पढ़ाता हूं कि कंसेप्ट बना बना कर कर पढ़ो कि पेपर में वहां तुरंत पकड़ लो, कंफ्यूजन ना हो, गलतियां ना हो, कब कहां पर कौन सा मेथड लगाना है, कहां पर ए बी रूल लगाना है, कहां पर सीरीज लगाना है, ये बात मैं शुरू से बता करके आपको चलता हूं। यही तरीका है पेपर में पूरे में पूरे नंबर लेकर के आने का, ठीक है। आइए पढ़िए। ढाई सौ मीटर की दूरी से एक पुलिसकर्मी द्वारा एक चोर को देखा जाता है। मतलब ऐसे मान लो यहां पर कि यहां पर तुम्हारा चोर है, ठीक है, और यहां पर कौन है, तो यहां पर तुम्हारी भैया पुलिस है। और ये पुलिस इसको कितने मीटर से देख रही है, तो ढाई सौ मीटर की दूरी से इसको देख रही है। अब उसके बाद यहां पर क्या कहा गया, जब पुलिसकर्मी पीछा करना शुरू करता है तो चोर भी भागना शुरू करता है। चोर की गति सोलह है, पुलिस की गति बीस है, तो पकड़े जाने के पहले कितना दूर भागा होगा। हल्का सवाल एकदम। जैसे मानो यहाँ पर कि घड़ी का टिक टिक स्टार्ट होता है, नौ बजे एकदम चोर यहाँ से यहाँ भागता है और नौ बजे पुलिस यहाँ से पीछा शुरू करती है और यहाँ ये पकड़ा जाता है। तो जब हमारा टाइम फिक्स होता है ना, तो यहाँ पर स्पीड का रेशियो ही डिस्टेंस का रेशियो बन जाता है। तो अगर हम बात करें तो पुलिस की रफ्तार कितने की है, तो बीस की, और चोर की रफ्तार कितनी है कि है सोलह की है। चार से काटोगे पांच बार में और चार से काटोगे चार बार में, यानी ऐसे मान करके चलो कि पुलिस ने कितना भागा है पांच यूनिट, चोर कितना भागा है चार यूनिट, तो ये कितने का मान है, तो एक का मान है। एक का मान कितना है, तो ढाई सौ मीटर। एक का मान कितना है, ढाई सौ मीटर। ये पूछा जाएगा कि पुलिस कितना भागी है, तो एक का मान ढाई सौ मीटर तो पांच का मान साढ़े बारह सौ मीटर। और ये पूछा जाएगा चोर कितना भागा है, एक का मान ढाई सौ तो चार का मान हजार। क्वेश्चन में यहां पर कहा गया चोर पकड़े जाने के पहले कितनी दूरी भागा होगा, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो।
कि एक का मान ढाई सौ तो चार का मान हजार हो जाएगा। बस बात खत्म भाई यहाँ पे। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखते हैं। अगला सवाल यहाँ पर क्या कहा है, औसत का सवाल है। एक क्रिकेटर की चौसठ पारियों के रनों का एक निश्चित औसत था, मान लेते हैं एक्स था, ठीक है। अपने पैंसठवीं पारी में वह अपनी ओर बिना किसी स्कोर के आउट होता है, मतलब जीरो रन पर आउट हो जाता है, ठीक है। इससे उसका औसत दो रन कम पड़ जाता है, तो रनों का औसत क्या था? तो हम यहाँ पर सम निकालते हैं। एक पारी में अगर उसने एक्स बनाए थे तो चौसठ पारी में कितना बनाया था, तो एक पारी में एक्स तो चौसठ पारी में मेरे भाई चौसठ एक्स बनाया था, एक में एक्स तो चौसठ पारी में इतना एक्स। चौसठ पारियों के रन में पैंसठवीं पारी यानी जीरो रन हम जोड़ देते हैं तो ये पैंसठ पारियों के रन के बराबर हो जाएगा, और पैंसठ पारियों का रन कितना होगा तो हमारा इसके बराबर में हो जाएगा। ये चौसठ पारियों के रन में एक पैंसठवीं पारी का रन जोड़ देंगे तो उसके बाद में क्या हो गया, उसके बाद में हर एक पारी का जो औसत है वो इससे दो कम हो गया है। तो औसत बराबर यहाँ पर क्या होता है तो मेरे भाई सम इंटू नंबर, आप ऐसे कह सकते हो, या सम बराबर क्या होता है एवरेज इंटू नंबर, तो एवरेज इंटू नंबर हमने कर दिया। बड़ी आसानी से आप यहाँ पर बोल पाएंगे चौसठ एक्स बराबर पैंसठ एक्स माइनस कितना एक सौ तीस। अब यहाँ पर ये एक सौ तीस इधर आ जाएगा और वहां पर एक्स चला जाएगा। लोग देखते हैं नहीं, सीधा देख करके एक सौ बीस मार देते हैं, एक सौ तीस मार देते हैं। काहे करोगे भाई ऐसा मूर्खता वाला काम यार? ये तो पढ़ लो क्वेश्चन में पूछा क्या है, पहले का औसत पूछा है कि बाद का पूछा है? पहले का पूछेगा तो एक सौ तीस बताओगे और बाद का पूछेगा तो एक सौ तीस माइनस दो यानी एक सौ अट्ठाईस बताओगे। तो क्वेश्चन में कहा गया उसके रनों का नया औसत क्या है, एक सौ तीस में से दो कम करके एक सौ अट्ठाईस। इसीलिए कहता हूं गलत ऑप्शन पहले मिलेगा, सही ऑप्शन बाद में। गलत इंसान जीवन में पहले आते हैं, बाद वाले बाद में आते हैं, ध्यान रखो, सही वाले बाद में आते हैं, तो ये गलती नहीं करनी है, ठीक है। आ जाइए, दो वर्षों के बाद में चक्रवृद्धि ब्याज की दस परसेंट की दर पर इतना हो जाने वाली मूल राशि क्या होगी? वही बात है, अभी हम आपको क्या याद करवाए, दस परसेंट का दो साल इक्कीस परसेंट, दस परसेंट तीन साल तैंतीस पॉइंट एक परसेंट। तो कोई पैसा है दस परसेंट के रेट से मैंने दिया है और दस परसेंट के रेट से मैंने दिया है तो कितने सालों के लिए दिया है, दो सालों के लिए। तो दस के हिसाब से दो सालों में इक्कीस परसेंट का ब्याज बनेगा, ठीक है। ये क्या दिया गया है, तो ये मेरे भाई अमाउंट है, तो चार हजार आठ सौ चालीस मेरा अमाउंट है। सौ परसेंट के समान में इक्कीस का ब्याज यानी एक सौ इक्कीस का मान है और मुझे सौ का मान निकालना है। यहां पर काटेंगे चार हजार आएगा, ऑप्शन नंबर बी जो होगा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आइए अगला सवाल यहाँ पर, ये वाला क्वेश्चन भी बड़ा प्यारा क्वेश्चन, आप समझिए इस क्वेश्चन को, टाइम एंड वर्क को क्या कहा गया। एक्स और वाई एक कार्य को बारह और अठारह दिनों में कर सकते हैं। उन्होंने एक साथ कार्य करना शुरू किया, लेकिन चार दिनों के बाद वाई को छोड़ना पड़ा और एक्स ने अकेले शेष कार्य पूरा किया। तो पूरा कार्य करने में यहाँ पर दिनों कितने पूरा हुआ है, यहाँ पर यह क्वेश्चन में पूछा गया है। एक्स और वाई किसी कार्य को कितने दिनों में करते हैं, तो एक्स किसी कार्य को बारह और ये किसी कार्य को अठारह क्वेश्चन में। बारह अठारह कैल्शियम हमारा छत्तीस होता है, तो तीन बार में और यहाँ पर दो बार में, ठीक है। इन्होंने मेरे भाई साथ में काम किया, लेकिन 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 चार दिनों के बाद वाई को छोड़ना पड़ता है, एक्स अकेला पूरा काम करता है। पूरा कार्य कितने दिनों में हुआ है, दो तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बचा हुआ काम कितने दिनों में हुआ है और पूरा कार्य कितने दिनों में हुआ है। भाई नंबर लाइन से ऐसे देखो, एक्स और वाई की प्रेम कहानी कितने दिनों तक चली है, तो चार दिनों तक चली है, और उसके बाद में वाई छोड़ देता है तो एक्स बेचारा अंतम काम करता है। अगर क्वेश्चन में ये पूछा जाए टोटल काम कितने दिनों में हुआ है, तो जितने दिन एक्स काम करेगा उतने ही दिन टोटल काम हुआ है। क्यों? एक्स तो कभी छोड़कर गया ही नहीं, तो यानी एक्स के डेज निकाल दो तो वो टोटल नंबर ऑफ डेज के बराबर हो जाते हैं। और एक्स के डेज कैसे निकालेंगे? ये टोटल वर्क है, इसमें से वाई का काम घटा देते हैं। तो यहां पर एक दिन में वाई दो यूनिट काम किया है तो चार दिन में कितना किया होगा, आठ मेरे भाई, इसमें से निकाल दो तो तुम्हारा बच जाएगा अट्ठाईस। अब ये अट्ठाईस किसने काम किया, एक्स ने किया, और इस अट्ठाईस को करने में कितना दिन लगा, तो बोलोगे सर यहां पर टाइम बराबर क्या होता है, तो वर्क और अपॉन में क्या हो जाएगा, तो एक्स की एफिशिएंसी यानी इतना, यानी नौ सही एक बटे तीन। एक्स ने इतना दिन काम किया, या अट्ठाईस बटे तीन सीधा दिया गया है, तो यहां पर क्या हो जाएगा अट्ठाईस बटे तीन। जितना दिन एक्स काम करेगा वही टोटल होगा, तो कौन सा ऑप्शन होगा, डी फॉर देवसेना। बस बात खत्म भाई। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल यहां पर क्या कहा गया, एक ठेकेदार 40 दिनों में एक सुरंग बनाने का कार्य का जिम्मा लेता है। ठेकेदार हमेशा बेईमान होता है, उसके केस पे भरोसा मत करना, वो जो बोले कभी वो सत्य नहीं है, ठीक है। ठेकेदार के केस में मैंने हमेशा बताया ना, ठेकेदार यानी कॉन्ट्रैक्टर शब्द सुनते ही तुम्हारा कलम चल जाना चाहिए और चल करके सबसे पहले तो ये लिखना चाहिए, इसकी बातों पर भरोसा नहीं है गुरुजी, वर्क डन बराबर वर्क लेफ्ट, हम यहाँ पर ये कंसेप्ट लगाते हैं। कितना काम हुआ एक तरफ, कितना छोड़ दिया वो एक तरफ। अब आ जाओ, बोला गया कि 25 पुरुषों को नियोजित करता है और 24 दिनों के बाद में वह पाता है कि केवल एक तिहाई सड़क ही बनी है, यानी 25 लोगों ने 24 दिनों में कितना काम किया है, एक तिहाई। तो यहां पर 25 लोगों ने 24 दिनों में कार्य कितना किया है, तो एक तिहाई काम किया है। अब उसके बाद में तो उसे कितने अतिरिक्त पुरुषों को नियुक्त करना चाहिए, यहां पर कितने अतिरिक्त का मतलब पहले 25 लोग थे, अब उसमें कितना आ जाएंगे, एक्स लोग और आ जाएंगे यहाँ पे, ठीक है, ताकि वह चार दिन पहले काम पूरा करने में सक्षम हो। 40 दिन का ठेका लिया था, 40 दिन में भी वो चार दिन पहले चाहता है, यानी 36 दिनों में काम चाहता है। 36 दिनों में 24 दिन वो करवा चुका है, तो बचा कितना, 12 दिन, यानी उसके पास में इतने लोगों से 12 दिनों में काम करवाना है और तीन में एक काम हो चुका है, तो कितना काम करवाना है, तीन में दो काम। MDH concept, M one D one W one M two D two W two, इतने लोगों ने इतने दिनों में इतना काम किया है, अब इतने लोग बचे हुए दिनों में बचा हुआ काम करेंगे, इसीलिए वर्क लेफ्ट यहां लिखा हुआ है। उड़ा दो भाई इसको, कोई दिक्कत ही नहीं है। तीन से तीन खत्म हो जाता है, बारह से काटोगे भाई मेरे दो बार में, पच्चीस इंटू दो पचास, और ये आ जाएगा तो तुम्हारा सौ बना देगा, तो दो इंटू दो चार, चार पच्चीस सौ, सौ, सौ में से पच्चीस गया तो कितना हो जाएगा पिचहत्तर, एक्स का मान पिचहत्तर। कितने लोगों की और आवश्यकता है तो पिचहत्तर, option number D for Devsena भाई। आओ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखो, लाभ और हानि का, पिछले वाले शिफ्ट में भी ये क्वेश्चन कराया था और सेम यहां पर उठ करके आ गया, पढ़िए। कहा गया एक व्यापारी एक वस्तु को खुदरा विक्रेता को 20% के बट्टे पर देता है, डिस्काउंट पर देता है, ठीक है, और डिलीवरी और पैकिंग चार्ज के लिए वहां पर बोलता है दस परसेंट का शुल्क लगेगा। जैसे गिफ्ट लेने जाते हो तो बोलता है पैक करने का चार्ज अलग से लेंगे। इतने का डिस्काउंट रहा, इतने का एक्स्ट्रा पैसा लिया। अब जो वो खुदरा विक्रेता है, चूंकि देखो जैसे मानो मैं ऐसे समझ लो कोई एक बहुत बड़ा व्यापारी था, मैं उसकी नजरों में खुदरा विक्रेता हूं। जब मैं उससे खरीदने गया ना तो उसने मुझसे कहा कि ठीक है हम तुमको बीस परसेंट का डिस्काउंट दे लेंगे, दस परसेंट का हम चार्ज ले लेंगे। हम उस सामान को खरीद के लेके चले आए और जब हम लेकर आए तो हमने भी किसी को बेचा, तो वही कहा गया कि खुदरा विक्रेता ने इसे इतने अधिक में बेचा है, इतने अधिक में बेचा है तो जितना भी मैं अधिक में बेचूंगा वो मेरा लाभ होगा। ठीक है, तो बोला गया इतना अधिक में बेचा और इससे का इतना का लाभ हुआ है, यानी ये जो वैल्यू है ये कितने का मान है, पच्चीस परसेंट का। मैं जितना भी अधिक में बेचूंगा वो मेरा लाभ होगा। तो अगर हम बात करते हैं तो ये जो चार हजार बानवे है ये मेरा लाभ है, लाभ का मतलब मेरा पच्चीस परसेंट का मान है और मुझे कितने का मान निकालना है तो सौ का। तो ये क्या निकल करके जाएगा मेरे खरीदने की कीमत, और जितने में मैं खरीदूंगा उतने में ही मेरे जो है व्यापारी ने मुझे बेचा होगा, यानी उसका सेलिंग और मेरा कॉस्ट बराबर होगा। इस बात को समझिए। तो यहां से अगर हम निकालेंगे तो हम बोलेंगे सर ये वाली वैल्यू हो गई हमारी, कितनी हो गई, तो ये जो भी होगा इतना रहने दो यहाँ पे, नहीं तो मल्टीप्लाई करना तो कर लो, चार इंटू दो आठ नौ चौके छत्तीस यहाँ पे, ठीक है, और चार चौके सोलह, ये तुम्हारा हो गया। यानी एक तरीके से समझ लो कि व्यापारी ने इतने में बेचा है और रिटेलर ने इतने में खरीदा है। अब व्यापारी बेचेगा कितने में, तो कोई आर्टिकल तुम्हारा एक्स का है, उस आर्टिकल पर पहले तो वो व्यापारी बीस परसेंट कम करेगा, ठीक है, तो बीस परसेंट कम करने का मतलब सौ की वस्तु को वो अस्सी में बेचेगा। फिर बाद में बोलेगा आपको एक्स्ट्रा शुल्क भी देना है दस परसेंट, यानी सौ रुपया अगर बिल बनेगा तो उसमें दस रुपया वो जोड़ देगा पैकिंग वैकिंग चार्ज का, और तब जाकर के वो इतने में बेचेगा, यानी सोलह हजार तीन सौ अड़सठ में। तो मैं बोलूंगा इसको मल्टीप्लाई ना ही करो, सीधा सीधा यहाँ पर ये लिख दो कि सर ये कितना है, तो ये हमारा बराबर है four zero nine two into हमारे किसके, तो यहाँ पर फोर के, बस बात खत्म। अब उसके बाद में आपको जो काटना है आप काट लीजिए भैया। जैसे मान लीजिए जीरो जीरो से आपने दोनों खत्म कर दिए, ग्यारह से आप काटेंगे तीन बार में आपका तैंतीस आ गया, सेवेंटी नाइन सात बार में और ये इतनी बार में, आठ से काट लो भाई, आठ से चार बार में तुम्हारा बत्तीस आ जाएगा, ठीक है, बत्तीस हो गया, फिर ये बयालीस पूरा कटेगा क्या, आठ चौके बत्तीस, बत्तीस है तो बावन, ग्यारह से तीन बार में तैंतीस, सेवेंटी नाइन सात बार में और ये दो बार में, सही है भाई यहाँ पर। तो ये आपका आठ से तो नहीं कटेगा, चार से काट सकते हैं, तो चार से आप इसको दो बार में काट लो और चार से आपका ये कितनी बार में जाएगा, ठीक है, या फिर ऐसा कर लो चार से नौ बार में छत्तीस, चार से तीन बार में इतना, दो से आप कितनी बार में काटोगे, दो बार में, तो ये आपका एक्स का जो मान आ जाएगा ये छः और नौ इंटू दो अट्ठारह हो गया, और बाकी दो जीरो तो मुफ्त के आ गया, अट्ठारह हजार छः सौ कहीं पर है ऑप्शन में, तो ये जो होगा वो हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर। तो जो ये दिया गया था वो लाभ था, तो सौ से गुना करके यहाँ पर खरीदने की कीमत निकाल दी और सीरीज लगा करके हमने अपने सवाल को सॉल्व कर लिया। अभी मैं कोई डिजिटल सम और ये सब नहीं बता रहा हूँ ताकि आप कंफ्यूज हो, नॉर्मल बता रहा हूँ मैं।
एक व्यक्ति ने एक वस्तु को 20 परसेंट के हानि पर बेचा है, यदि वह इसे 12 परसेंट अधिक में बेचता तो 5 परसेंट का लाभ हो जाता, क्रय मूल्य क्या है? मतलब सही है भाई, पहले मुझे हानि हो रहा था, अब मुझे लाभ हो गया। कैसे हुआ ये चमत्कार? और मैंने कितना अपने आप में सुधार किया? तो मैं बीस रुपए के लॉस में चल रहा था और पांच रुपए के लाभ में आ गया, इसका मतलब मैंने अपने अंदर में पच्चीस परसेंट की सुधार की है। ठीक है, पहले मुझे माइनस दस आ रहे थे, अब मुझे प्लस पंद्रह आ रहे हैं, मतलब माइनस दस तो खत्म किया ही किया, पंद्रह रुपए के और प्रॉफिट में आ गया, पच्चीस रुपए का सुधार हुआ। तो यानी जो है इतना अधिक करने से ये काम हुआ है। तो ये जो बारह सौ है ये हमारा कितने का मान है, बीस और पांच, पच्चीस का मान है मेरे भाई। ठीक है, और जो क्रय मूल्य होता है, कॉस्ट प्राइस होता है, क्रय मूल्य होता है, वो कितने का मान होता है, सौ का मान होता है। इसे काटोगे तो बारह चौके अड़तालीस, ऑप्शन नंबर क्या आएगा, सी आएगा। बस बात खत्म। सारे सवाल करा रखे हैं, कोई ये क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो आपके पेपर में नहीं कराया हो। ठीक है, आइए चलिए, यहां पर इनका एचसीएफ बताया गया है। एचसीएफ का मतलब क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, बड़ा से बड़ा पावर जो कॉमन ले सकते हो, दो का सबसे बड़ा पावर जो दोनों के पास में हो, दो का पावर दो, तो यहां पर तीन का मेरे भाई क्या हो जाएगा, तीन का पावर दो, और पांच का कितना पावर ले सकते हो, एक पावर ले सकते हो, दो स्क्वायर तीन स्क्वायर पांच, दो स्क्वायर तीन स्क्वायर पांच। कौन सा ऑप्शन है मेरे भाई, option number B for Baahubali. वैसा पावर जो दोनों देने में सक्षम हो, एक अमीर भी उतना चंदा दे पाए, गरीब भी, गरीब भी उतना चंदा दे पाए, वो कहलाता है एचसीएफ। यहाँ पे जो दोनों से तुम खींच सकते हो, दोनों से उठा सकते हो। आ जाओ, एलसीएम वाले सवाल सुबह वाली शिफ्ट में कैसे करवाया था, मैंने कहा था ये सारी संख्याओं का एलसीएम लेना है। एलसीएम लेने का मतलब नौ का मल्टीपल, और नौ का मल्टीपल ढूंढो, बात खत्म। ठीक है, तो बोलोगे सात पांच बारह छह अठारह कट जाएगा, नौ से चार हमारा नहीं कटेगा। ठीक है, उसके बाद में यहां पर तुम्हारा पांच पांच दस आठ अठारह कट जाएगा, सात हमारा नहीं कटेगा, सात पांच बारह छह अठारह ये कट जाएगा, सात पांच बारह छह अठारह कट जाएगा, दो नहीं कटेगा, तो यही आंसर है। क्यों लेना भैया एलसीएम यहाँ पे, क्यों करना इतनी यहाँ पर फालतू की हवाबाजी। ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। एक और तरीका आंसर देने का मैं आपको बताता हूं। अरे भैया एक बात बताओ, यहाँ पर तुम्हारे यहाँ पर जीरो दिया गया है, तो जो भी एलसीएम होगा उसमें जीरो होगा, ऑप्शन नंबर सी आंसर है। ये तो और फास्ट हो गया हमारा। बताओ दस का मल्टीपल अगर संख्या है तो एलसीएम भी दस का मल्टीपल होगा, सी हमारा दस का मल्टीपल है। कई सारे लॉजिक्स लगा सकते हैं, एग्जामिनर इतना दिमाग लगाता ही नहीं है, खाली उठा करके क्वेश्चन देता है। दिमाग तो तुम्हारे पास है, लगाना तुमको है। बताओ, आ जाओ, दो व्यक्तियों की संपूर्ण वेतन लमदिया बराबर है, ये इमोल्यूमेंट कहते हैं इसको। इमोल्यूमेंट का मतलब ऐसा होता है जैसे आपका जो सैलरी भी बनता है, आप लोग कहते हो इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की सैलरी अस्सी हजार है या यूपी कांस्टेबल की सैलरी चालीस हजार है, वो चालीस हजार पता है कैसे आता है? उस चालीस हजार में एक पच्चीस हजार रुपये का तुम्हारा बेस पेमेंट होता है, फिर उसमें तुम्हारा एचआरए जुड़ता है, फिर उसमें तुम्हारा डीए जुड़ता है। एचआरए का मतलब हाउस रेंट अलाउंस, किराया, डियरेंस अलाउंस मतलब महंगाई भत्ता, और सारा जोड़ने के बाद में लास्ट में यहां पर एक शब्द लिखा आता है, इमोल्यूमेंट बोलते हैं उसको। इमोल्यूमेंट का मतलब यहां पर कि अब जाकर के तुमको चालीस हजार रुपया मिलेगा, यानी ये जो चालीस हजार रुपया ये क्या है, सब लोगों को जोड़ने के बाद में है। ठीक है, तो अब क्वेश्चन को मैं आपको यहां पर समझाता हूं, क्वेश्चन में क्या है। कहा गया दो व्यक्तियों का, यहां पर दो व्यक्तियों का टोटल इमोल्यूमेंट सेम है। जैसे मानो मैं हूं, मेरा दोस्त है, हम दोनों अलग अलग दफ्तर में काम करते हैं, हमारा बेसिक पेमेंट कितना है किसी को नहीं पता। मानो मैं एक्स रुपए कमा रहा हूं तो वो वाई रुपए कमा रहा है, लेकिन मेरा सारा खर्चा जुड़ने के बाद में और उसका सारा जुड़ने के बाद में हम लोग क्या हो जाते हैं, तो बराबर हो जाते हैं। वही बात है।
दो व्यक्तियों का संपूर्ण वेतन लमदिया बराबर है, लेकिन उनमें से एक को अपने मूल वेतन का इतना यहां पर भत्ते के रूप में कितना मिलता है पैंसठ, और दूसरे को अपने मूल का अस्सी मिलता है, तो पहले व्यक्ति के मूल वेतन का दूसरे के साथ में अनुपात कितना होगा। मानो मैं मेरे ऑफिस में यहां पर क्या था, तो मेरा जो पेमेंट है वो सौ रुपया है, लेकिन सौ रुपया बेसिक पेमेंट है, उस बेसिक पेमेंट में पैंसठ रुपया जोड़ दिया जाएगा तो मेरा अब सैलरी बन जाएगा एक सौ पैंसठ। जो मेरा दोस्त है उसका बेस पेमेंट यहां पर कितना है तो सौ रुपया है, और उसमें महंगाई भत्ता अस्सी जोड़ दिया जाएगा तो उसको इतना रुपया मिलेगा, और मेरा फाइनल पेमेंट और उसका फाइनल पेमेंट क्या हो जाता है, बराबर हो जाता है। बस भाई बात खत्म। यहां पर पांच से काटोगे तो तुम्हारा कितनी बार में कटेगा, पांच से मत काटो, पंद्रह से काटो, पंद्रह से काटोगे तो ग्यारह बार में, और पंद्रह से काटोगे तो मेरे भाई बारह बार में। तो फाइनली यहां पर x अपॉन वाई का जो रेशियो आ जाएगा वो बारह अपॉन ग्यारह आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन है, तो ए जो है करेक्ट आंसर है। तो इस शिफ्ट में मैं कोशिश कर रहा हूं क्वेश्चंस को आपको समझाऊं बढ़िया तरीके से कि मामला चल क्या रहा है, ठीक है। बाकी शिफ्ट में उड़ाना कहीं हद तक ठीक था, लेकिन यहाँ पढ़ाना बहुत हद तक जरूरी है, ये भी समझिए। आइए अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया। एक व्यापारी अंकित मूल्य पर इतने का बट्टा देता है और उसे अभी भी क्रय मूल्य पर इतने का लाभ होता है। यदि वह अंकित मूल्य पर बेचता है तो लाभ का ज्ञात करिए। मतलब अंकित मूल्य पर अगर कोई बेच रहा है तो अंकित मूल्य पर बेचने का मतलब डिस्काउंट कितना देना, जीरो। सुबह वाले बैच में ही मैंने एक फॉर्मूला पढ़ाया था, देखो सेम उठा करके आ गया। मैंने क्या कहा था कि जब आपका मान लो एक प्रॉफिट पर एक डिस्काउंट दे या एक डिस्काउंट पर एक प्रॉफिट दे, दूसरे डिस्काउंट पे प्रॉफिट पूछे तो कैसे करोगे, तो बोलोगे sir hundred plus minus P one, देखो P one upon L one divided by क्या हो जाएगा हंड्रेड माइनस डी वन, और ये बराबर होगा यहाँ पर hundred plus minus P two upon L two divided by कितने के, तो डी टू के। इसीलिए मैं कह रहा हूं सारे शिफ्ट के क्वेश्चन देख करके जाओ, बहुत फायदा होगा। और उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि जैसे यहां पर वीडियो डालूं नोटिफिकेशन आए और तुरंत देख करके निपटा दो। तो अपने नंबर पक्के कर लोगे आप लोग। तो पहले वाले केस में 20 का डिस्काउंट है और 44 का लाभ हुआ है, तो यहां पर 100 में से 20 घटा दो तो तुम्हारा 80 हो जाएगा और 100 में 44 जोड़ दो तो 144 हो जाएगा। दूसरे वाले केस में यहां पर क्या है, तो दूसरे वाले में कोई डिस्काउंट ही नहीं मिला है, तो 100 में से 0 घटाएंगे तो मेरे भाई 100 हो जाएगा और प्रॉफिट कैलकुलेट करना है तो 100 प्लस एस कर लेते हैं। इतना आसान क्वेश्चन तो कभी आप लोगों ने देखा ही नहीं होगा यार। आप 8 से काटो तो कितनी बार में, 18 बार में, 18 इंटू दस एक सौ अस्सी हो जाएगा। 180 बराबर क्या हो जाएगा, 100 जमा एक्स। अब यहां पर 180 में से 100 घटा दो कितना आएगा, 80। 80 कहां पर है, तो डी फॉर देवसेना। खेल खत्म भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ। अगला सवाल यहां पर क्या कहा गया, अगला सवाल भी लाभ और हानि का भर भर के क्वेश्चंस पूछा गया है, पढ़िए। एक गांव के व्यापार के मेले में एक आदमी इतने रुपए की कुल राशि में एक घोड़ा और एक ऊंट खरीदता है, यानी घोड़ा और ऊंट को मिला करके। घोड़ा को हम यहां पर एच से बोल देते हैं और ऊंट को हम यहां पर सी फॉर कैमल बोल देते हैं, ठीक है। उसने घोड़े को 25% के लाभ पर और ऊंट को इतने के हानि पर बेच दिया। यदि वह दोनों जानवरों को सामान्य मूल्य पर बेचता है, ये एसपी सेम कितनी बार पढ़ा रखा है, सेम प्राइस सेम प्राइस, यहां पर sold the same price, SP same होता है। और अगर दो लोगों का एसपी सेम होता है तो क्या करते हैं, तो हम ये बोलते हैं कि सर मानो यहां पर ये हमारा घोड़ों का क्या था तो क्रय मूल्य था, और ये हमारा कैमल का क्या था तो क्रय मूल्य था। क्रय मूल्य कभी भी अपने आप में कितना होता है तो 100% होता है।
घोड़े के साथ में क्या हुआ है कि 25 परसेंट के लाभ पर बेचा गया है, तो 100 के सामान को 25 के प्रॉफिट यानी 125 में बेचा गया है। कैमल यानी ऊंट के केस में क्या था, तो वो सामान अपने आप में कितने की कीमत थी, 100 की कीमत थी, और उसके बाद में यहाँ पर 20 के हानि पर बेच दिया गया तो 80 में बेच दिया गया भाई, ठीक है। तो ये 100 का था, 125 में बेच दिया गया था, 100 का 80 में। तो जैसे सीपी को इससे गुना किया एसपी बन गया, इसको गुना किया एसपी बन गया, और दोनों का एसपी क्या है, बराबर। तो एसपी अगर बराबर है क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया है, 100 से 100 को काट दो, 25 से यहाँ पर या 5 से काटोगे तो बोलोगे सर 5 से 25 बार में, 5 से काटेंगे 16 बार में। तो घोड़े का क्रय मूल्य और यहाँ पर ऊंट का क्रय मूल्य, इनका जो अनुपात आएगा वो सोलह बटे पच्चीस आएगा, ठीक है। यानी ये जो तुम्हारी पेमेंट है भाई यहाँ पर ये 5125, ये दोनों को मिलाकर के बनी है, तो बोलोगे 5125 दोनों का सम टोटल है, दोनों का सम टोटल है मतलब 41 का मान है। यहां पर किसका बोला गया, तो बोला गया cost price of cheaper animal, जो सस्ते में पड़ गया, तो सस्ते में कौन पड़ गया, घोड़ा पड़ गया, यानी कितने का मान बताना है, तो 16 का मान। 41 से काटे तो एक बार में 41, 102 आ गया, 41 का दो बार में बयासी मेरे भाई यहाँ पर 205 आ गया, जिसको पांच बार में काटोगे सोलह पचे अस्सी, सोलह दूना बत्तीस, आठ चालीस, सोलह कम सोलह चार बीस, दो हजार आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल हमारा सही उत्तर है, ठीक है। सब कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। बाकी मैं आपको एक और तरीका बताता हूं यहाँ पे। एक तो इतना समझ लो कि दो ऑप्शन अगर कोई टिक भी करना चाहता तो नहीं कर सकता था। पूछो दोनों को मिलाकर के 5125 में खरीदे हो तो एक को उनहत्तर सौ में और एक को पिचासी सौ में कैसे खरीद सकते हो, ये तो खरीद ही नहीं सकते थे। तो अगर तुक्के भी लगाने होते ना तो यहाँ पर या तो ए और बी इन्हीं दोनों में तुक्के लगा लेते, समझ गए बात को लेकर के। बाई ऑप्शन भी जाते तो ऐसे चले जाते तो भी ज्यादा सही रहता, कोई दिक्कत की बात ही नहीं थी यहाँ पे। पर ठीक है, कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। बाई ऑप्शन जाते तो कैसे जाते, विद इन सेकंड्स मैं आपको बता रहा हूँ कैसे उड़ाते। अगर मैं आपकी जगह होता, मानो ये सारा काम नहीं करना है, बाई ऑप्शन जाना है, दो को तो मैंने ऐसे ही उड़ा दिया, क्यों उड़ा दिया भैया, दो वस्तुओं को मिलाकर के इतने में तो एक अकेला इतने में कैसे हो सकता है। अब मानो बाई ऑप्शन जाना है तो मानो यहां पर 2000 उठाया, तो एक ऊंट को मैंने देखो यहां पर ये क्वेश्चन में क्या है, तो किसकी कीमत हो गई, चीपर वाले की। तो अगर एक को मैंने इतने में खरीदा था तो गारंटेड है यहां पर कि दूसरा वाला जो दूसरा वाला है वो कितने में होगा, वो 3125 में खरीदा होगा। 5125 में से निकाल दो तो इतना हो जाएगा, ठीक है। सेलिंग प्राइस को सेम करना है तो कम वाले को ज्यादा में बेचना होगा, ज्यादा वाले को कम में बेचना होगा। तो कम वाले को ज्यादा में बेचना है तो इसमें कितना जोड़ना पड़ेगा, तो इसमें 25% का प्रॉफिट जोड़ना पड़ेगा। 25% का मतलब इसका एक चौथाई, इसका एक चौथाई होगा 500, तो यहां जोड़ दो तो 2500 आ जाएगा। इसको लॉस में बेचना होगा और कितने के, तो 20% के। अब इसका 20% कितना होगा, एक बटे पांच, इसका एक बटे पांच कितना हो जाएगा, 625, और इसमें से 625 घटाओगे तो 2500। और क्वेश्चन में कहा गया था दोनों का एसपी सेम होना चाहिए, तो ये वाला ऑप्शन क्या है, तो सही है। कई तरीके हैं हमारे पास में, किसी सवाल को हल करने के एक ही तरीके थोड़ी होते हैं यार, कई सारे होते हैं। बनाओ यहाँ पर, इसमें कहा गया ग्राफ का अध्ययन कीजिए और कॉफी के क्षेत्र का यहाँ पर कौन बताइए। और कॉफी को जब हमने देखा तो सफेद वाला, सफेद वाले का मतलब 20%, तो ये 20 परसेंट में है और मुझे यहां पर क्या बताना है, कोण में बताना है। पहली बात, ये जो पाई चार्ट होता है, अगर मैं इसे परसेंट में लिखूंगा तो 100 परसेंट होगा और अगर मैं इसे डिग्री में लिखूंगा तो 360 डिग्री होगा। तो मैं यहां पर यह कह सकता हूं कि 100 परसेंट का मान कितना है, तो 360 डिग्री। मुझे कितने का मान बताना है, 20 का मान बताना है। तो इसको मैंने पांच से भाग किया तो यह इसको पांच से भाग करो बहत्तर आ जाएगा। यहां पर कौन सा ऑप्शन होगा, डी होगा। एक बच्चे ने बेचारे गलती करके सी टिक कर दिया, उसकी गलती है, वो ऐसा नहीं करना चाहिए। आइए अगला बार ग्राफ क्वेश्चन देखिए, एकदम हल्का सवाल। कहा गया दिए गए ग्राफ चार अलग अलग राज्यों में गांव की संख्या को दिखाता है। ये राज्य ए, राज्य बी, राज्य सी, राज्य डी, और ये गांव में यहां पर क्या है, तो बोला गया गांव की संख्या कि किस राज्य में कितने गांव हैं, ठीक है। ये वाला लाइन 2014 में कितने गांव थे वो बता रहा है, ये 2013 में कितने गांव थे ये बता रहा है, ये 2012 में कितने गांव थे ये बता रहा है। और ये जहां पर लाइन मारा है उसके नीचे का डेटा देख लो, वो डेटा उठा लेना। जैसे यहां पर ये डेटा 40 को रिप्रेजेंट करता है, ये 50 को करता है, और ये तुम्हारा किसको करता है, 60 को करता है। सवाल में पढ़ते हैं क्या कहा गया, राज्य बी में, तो पहले कहां जाएंगे, तो राज्य बी में जाएंगे। उन गांवों की संख्या जहां 2014 में विद्युतीकरण किया गया था, 2014 का मतलब ये वाला लाइन और 2014 का मतलब ये ये वाला लाइन, ये वाला का मतलब कितना डेटा हो गया, तो 40 हो गया। समझ गए बात को लेकर के। तो राज्य बी में उन गांवों की संख्या जहां पर 2014 में विद्युतीकरण किया गया था, राज्य डी के गांव की संख्या का कितना परसेंट है जहां 2012 में विद्युतीकरण किया गया, यानी राज्य डी का कौन सा लेना है, 12, 12 का मतलब यहां पर ये, ठीक है। तो क्वेश्चन में यहां पर यह कहा गया कि ये वाली जो संख्या है डी के संख्या का कितना परसेंट है, 40 50 का कितना परसेंट है, 40 बटे पचास इंटू सौ अस्सी परसेंट आएगा। कौन सा ऑप्शन होगा, डी हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। 40 हमारा 50 का कितना परसेंट है, चार बटे पांच इंटू सौ अस्सी परसेंट आएगा, बात खत्म यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से मेरे भाई बहुत ही बेहतरीन तरीके से आज के पेपर का पूरा का पूरा एनालिसिस हुआ। जितने क्वेश्चन थे वो सारे के सारे हमने आपको करा दिए। फिर से कह रहा हूं, पूरे सेशन का प्रिंटेबल पीडीएफ कहां से ज्वाइन कर लेना, ये टेलीग्राम से, और इसका जो टेलीग्राम का लिंक है आपको हमारे इसी वीडियो के टॉप डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। कोई और भी डाउट है, कोई और भी क्वेरी है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर बताओ। और अगर भारत में किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करनी है, आराम से मैथ्स रिकॉर्डेड बैच लेकर के जबरदस्त तरीके से तैयारी करो। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि और भी जो कल मैं एनालिसिस करवाऊंगा, देखो सुबह के एनालिसिस का फायदा कितना ज्यादा शाम को हो रहा है, तो इसीलिए जरूरी है वीडियो को देखना, जरूरी है यहां पर शेयर करना लोगों को, ठीक है। फायदा देखो, पूरा फायदा उठाओ यहाँ पे। और अगर लॉन्ग टर्म के लिए कभी आप बैच लेना चाहते हो, अपने दोस्तों को रिकमेंड करना चाहते हो, आप आराम से मैथ्स रिकॉर्डेड बैच लेकर के यहाँ से संपूर्ण वे में अपने हिसाब से अपने तरीके से तैयारी करो। भारत के कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मैथ्स में पूरे नंबर दिलाएगा आपको ये बैच, ये मेरी गारंटी है। इसके लिए आपको डाउनलोड करना होगा आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन, और यहां से मात्र छह सौ निन्यानवे रुपए की ये बैच लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में आपको ये सारा कंटेंट देती है, ये सबका एक्सेस आपको मिल जाएगा। तो बढ़िया से पढ़ाई करिए दोस्तों, हमारे तरफ से इतना ही था, ठीक है। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा। धन्यवाद।